नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। बात करेंगे gita renewable energy. 218 पे ट्रेड कर रहा है। बुक वैल्यू कंपनी की है मात्र आठ रुपये। इसके अलावा आर ओ कंपनी का माइनस में, आर ओ सी कंपनी का माइनस में, और आप देख सकते हैं कंटिन्यू यहाँ पे ओ, यहाँ पे अपर सर्किट फिर लोअर सर्किट फिर अपर सर्किट फिर लोअर सर्किट आपको देखने को मिला है। यदि किसी ने यहाँ पे खरीद लिया है तो वो अब अपने शेयर बेच नहीं पाया, फिर यहाँ पे प्रॉफिट हुआ तो फिर वो यहाँ पे आके फिर फंस गया और फिर यहाँ पे अब बेच नहीं पा रहा। तो इस शेयर में आप फ्रेश एंट्री ना लें, क्योंकि ऑलरेडी आपको बताया आर ओ माइनस में, आर ओ सी माइनस में, बुक वैल्यू मात्र आठ रुपये है। तो ये शेयर है, ये निवेश करने लायक बिल्कुल नहीं है। फ्रेश एंट्री तो बिल्कुल नहीं ले, यदि आप प्रॉफिट में है तो यहाँ अपना प्रॉफिट लेके आप निकले कम से कम। और यहाँ पे इस शेयर को आप अगर चाहें तो एग्जिट कर सकते हैं, क्योंकि फंडामेंटली शेयर काफ़ी ख़राब है। आप अगर देखना चाहें, जैसा कि आप देख रहे हैं, बुक वैल्यू मात्र आठ रुपये, शेयर कहाँ जा रहा है लगभग ढाई सौ के आसपास। डिविडेंड देती नहीं है, आर ओ सी माइनस में, आर ओ माइनस में, ई पी एस माइनस में, प्रॉफिट माइनस में, सेल्स माइनस में, price to cash flow minus में। एक पॉजिटिव पॉइंट है कि कंपनी यहाँ पे लगभग हम कह सकते हैं कि डेप्ट फ्री है और जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो सेवेंटी थ्री परसेंटेज है। लेकिन अगर कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं है तो सारी बातें हम कह सकते हैं कि कोई मायने नहीं रखती है। कंपाउंड सेल्स ग्रोथ भी आप देख सकते हो पाँच साल की माइनस में, प्रॉफिट ग्रोथ भी यहाँ पे तीन साल में मात्र बारह परसेंट है। Return on equity R O आप पिछले पाँच साल का, पिछले तीन साल का, पिछले एक साल का सब कुछ यहाँ पे माइनस में है। तो दोस्तों फंडामेंटली अगर आप दो चीज़ें यहाँ पे सिर्फ पक्ष में है, प्रमोटर जो कि अच्छी खासी प्रमोटर इसके यहाँ होल्डिंग है, और दूसरी की कंपनी लगभग यहाँ पे डेप्ट फ्री कंपनी है। इसके अलावा कंपनी के पास कहने को पॉजिटिव व्यू में यहाँ पे कुछ भी नहीं है। सितंबर क्वार्टर के यहाँ पे रिजल्ट अगर अच्छे आते हैं तो हम कह सकते हैं कि कंपनी के साथ आपको कुछ अच्छा देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इस कंपनी को कम से कम फ़िलहाल के लिए अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं अपर सर्किट लोअर सर्किट गए हैं, एक तरह से गेम चल रहा है। तो फ्रेश एंट्री अवॉइड करें। अगर आप प्रॉफिटेबल है तो अपना प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करें, क्योंकि ये शेयर है, ये यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ये निवेश के लायक अभी शेयर है नहीं जिस तरह के इसके फंडामेंटल हैं। और शेयर में निवेश करने से पहले, खरीदने, बेचने और होल्ड करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एक बार ज़रूर सलाह लें। Thank you, keep supporting.